नमस्कार स्टुडेंट्स बी ए सेकिंड एर की सभी शात्राओं को मेरा नमस्कार स्टुडेंट्स हमारा टॉपिक चल रहा था ब्रिटिश पार्लियामेंट ब्रिटिश पार्लियामेंट में हमने किया था प्रतम सदन हाउस ओफ कॉमन House of Common की रचना हमने पिछले लेक्चर में कर ली थी आज हम करेंगे House of Common के अधिकार कारे शक्तियां देखे स्टूडेंट इसमें प्रशन इस प्रकार से बनेगा कि स्पस्ट करें ब्रिटेन का प्रतम सदन विश्व का सरवादिक शक्तिशाली सदन है यह प्रशन बन सकता है या सिधा सिधा यह पूछा जा सकता है एक्जामिनर द्वारा की House of Common के कारे और शक्तियां बताएं या फिर छोटा प्रशन दो नमबर का प्रशन इन वेसे किसी भी प्रकार की शक्तियां आ जाएंगी जैसे वितिय शक्तियां बताएं, house of common की वितिय शक्तियां बताएं या विधाई शक्तियां बताएं दो नमबर का प्रश्ण आ सकता है देखिए मैं ये समझती हूँ कि तुम अच्छे से पढ़ाई कर रहे हो लेकिन एक बात मैं बताना चाहूंगी तुमें कि सबसे पहले तुमें पहली वीडियो से लेकर अब तक की इस वीडियो तक के नोट्स तुमें अपने रजिस्टर में मैंटेन करने होंगे, बनाने होंगे और यदि किसी कारणवश, तुम्हारी कोई वीडियो रहे गई तो मुझे पर्सनल नमबर पे कहे कर तुम मंगवा सकते हो और किसी भी प्रकार की कोई प्रोब्लम, कुछ प्रननशेशन में प्रोब्लम आ रही है या कुछ वीडियो में प्रोब्लम आ रही है राइटिंग में प्रोब्लम आ रही है किसी भी प्रकार की कोई भी प्रोब्लम आ रही है तो students देखे हम आपके लिए ही ये सब कर रहे हैं तो तुम्हें पूरा अधिकार है अपनी प्रोब्लम को हमारे द्वारा सॉल्व करवाने का तो तुम्हें क्या करना है अभी फर्स्ट काम क्या है तुम्हारा कि सभी वीडियो को सुनना है और एक रजिस्टर में लिखना है देखे students यदि हम पीछे का पढ़ा हुआ रिवाइस नहीं करते तो वो एक समय के बाद हमारे मस्तिस्क से निकल जाता है और यदि हम रिवाइस करते हैं तो हमें पूरा का पूरा ध्यान में रहता है, दिमाग में रहता है और थोड़े समय बाद में वो हमसे बहुत ही परिचित हो जाता है तो मेरा आपको ये personal suggestion है कि हर वीडियो को सुनें वीडियो बीच में मिस ना करें और सुनने के बाद में एक रजिस्टर में ये सब बातें भी यदि तुम लिख लेती हो जो मैं बोलती हूँ तो भी तुम्हारा बहुत अधिक कारेभार कम हो जाएगा तो इसी के साथ में आज का हमारा टॉपिक हम शुरू करते हैं हाउस ओफ कोमन या ब्रिटेन का प्रथम सदन लोक सदन के अधिकार व कारे देखिए फर्स्ट इयर में तुमने व्यवस्थापिका के कारे, कारे पालिका के कारे, नियाई पालिका, सारे कारे किये थी तब हमने देखा था विदाई कारे, वित्ये कारे, कारे पालिका, समंधी कारे, शाशन सत्ता के उपर कैसे नियंत्रन, यह सब कारे रहते हैं तो वही कारे house of common के हैं जो हमारे यहाँ पे लोकसभा के हैं क्यों क्योंकि हमने British Parliament का ही सिस्टम लिया है हमारे यहाँ पे भी Parliamentary सिस्टम है संसदी शाष्चन वियवस्ता है और उसमें प्रथम सदन जो है वो अधिक पावरफुल होता है हमने कल बात की थी ब्रिटेन की पार्लियामेंट के दो सदन है पहला सदन प्रथम सदन house of common और दूसरा सदन house of lord है तो तुम्हें देखो students इस बात का पता होना चाहिए कि house of common विश्व का सबसे शक्तिशाली सदन है तो विश्व का सबसे शक्तिशाली सदन कौन सा है house of common तो शक्तिशाली है गौरव मई है सबसे अधिक प्राचीन है तो विश्व का सबसे अधिक प्राचीन सदन है गौरव शाली सदन है और इसके साथ साथ में प्राचीन सदन है तो आज हम ये कर रहे हैं कि जो विश्व का सबसे अधिक शक्तिशाली सदन है उसके पास में क्या क्या शक्तियां है तो देखिए students पहली शक्ति है विधाई शक्तियां तो विधाई शक्तियां विधाई यानि विधी संबंदी शक्तियां विधी शक्तियां में क्या होगा कि कानून निर्मान संबंदी शक्तियां आएंगी कानून निर्मान संबंदी शक्तियां विधाई शक्तियों में कानून समंदी शक्तियां आती है जो कि एक संसद का सबसे महत्व पूरण अधिकार या कारय होता है शक्ति होती है देखिए स्टुडेंट्स 1911 और 1949 के संसदी अधिनियम से पहले कानून निर्मान का कारे लौर्ड सभा और लोकसदन मिलके किया करते थ बाद में जो कानून निर्मान का कारे है उसमें अंतिम शक्ति लोकसदन के पास आ गई हाउस ओफ कोमन होसी के पास में आ गई अभी होता क्या है लौर्ड सभा के पास में तो 1949 और 1911 के दिनियम के बाद में शक्तियां नहीं रह गई तो क्या होता है देखिए किसी भी विध विधियक को जब हाउस ओफ कोमन लौर्ड सभा के पास में भेशता है विधियक को पारित करने के लिए तो होता क्या यदि लौर्ड सभा उस विधियक को अस्विक्रत कर देता है तो वह है पुन है पारित होने के लिए लोकसदन के पास जाता है लोकसदन में जब जाता है दूसरी बार लोग सदनों से पारित करने के लिए भेशता है, तो द्वित्य और तृत्य वाचन, दो वाचन, द्वित्य और तृत्य वाचन की तिथी के बीच में यदि एक वर्ष का समय बच जाता है, एक समय का, एक वर्ष का समय पूरा हो जाता है, तो लोड सभा की इस स्विक्रती के बिना ही वह जो विध्यक होता है वह दोनों सदनों से पारित हो गया होता है पारित हुआ समझा जाता है अर्थार्थ अब वह विध्यक का जो प्रस्ताव है वह लोग सदन से ही दोनों सदनों में समझा जाता है कि लोड सभा ने भी पारित कर दिया है इस प्रकार हमने देखा कि लौड सभा केवल किसी विधियक को एक वर्ष के लिए विलंब कर सकती है रोक सकती है केवल लौड सभा एक वर्ष के लिए रोक सकती है बलकि दोनों सदनों में पारित हुआ समझा जाता है उसके बाद में हमारा जो लौड सभा हाउस ओ कोमन का द्वित्य शक्तियां है वो है वित्य शक्तियां देखें स्टूडेंस बिट विदेयक केवल हाउस आफ कोमन में ही लाए जाते हैं प्रस्तावी तो होते हैं वो कभी भी किसी भी कंडिशन में लौड सभा में नहीं लाए जाते हैं जैसे हमारे यहां पे लोग सभा में लाए जाते हैं राज्य सभा में नहीं वैसे ही यहाँ पे लोग सदन में ही लाए जाते हैं लौड सभा के पास क्या अधिकार है लौड सभा के एवल एक माहा तक उस पे विचार कर सकती है और यदि विचार करती है लौड सभा तो वो जैसा भी बोलती है वो हाँ या ना तो एक माह बाद दोनों सदनों में, लोड सभा में भी और लोग सभा में भी दोनों सदनों में उसी रूप में पारित हो जाता है जिस रूप में House of Common में आया था. तो बजट का जो प्रस्ताव है, बजट के प्रस्ताव में लोड सभा केवल एक माह तक विचार कर सकती है, एक माह बाद में उसी रूप में पारित हो जाता है जिस रूप में House of Common से आया था. अभी देखिए स्टुडेंट्स तुमें कुछ अंदाजा हो गया होगा कि House of Common की पावर अधिक है, House of Lord की पावर कम है. देखिए स्टुडेंट्स हमने ये देखना है कि बिटिश पार्लियामेंट में शक्ति शाली सदन कौन सा है, फिर नेक्स्ट प्रशन आएगा कि लॉड सभा की कारे और शक्तियां बताईए, तो यहाँ पे ही उस प्रशन को देखते हैं कि लॉड सभा की कारे और शक्तियों में ये आ जाएगा विदाई शक्तियां लौड सभा की क्या है एक वर्ष तक के लिए विदेयक को रोक सकती है उसके अलावा वितिय शक्तियां लौड सभा की क्या आएगी लौड सभा में एक माहा तक विचार किया जा सकता है उसके बाद में हम कर रहे हैं लोक सदन की शक्ति देखिए कारे पालिका शक्तियां क्या क्या है कारे पालिका के अंतरगत कौन कौन आते हैं मंत्री परिशद मंत्री परिशद मंत्री मंडल मंत्री परिशद और मंत्री मंडल जो है उन से वो मंत्री परिशद पार्लियमेंट के फर्स्ट जो सदन होता है उसके प्रति उत्तरद ही होता है कैसे मंत्री को पार्लियमेंट के सदसे अर्थार्थ सांसद लोग सदन के सदसे मुख्यत है लोग सदन के सदसे प्रशन पूछ सकते हैं और पूरक प्रशन पूछ सकते हैं काम रोग को प्रस्ताव ला सकते हैं एविश्वास प्रस्ताव ला सकते हैं निंदा प्रस् रखता है किसके द्वारा लोग सदन के द्वारा अभी कारेपाली का समंध्य शक्ति के बाद है शाशन सप्ता को मर्यादित रखना देखे स्टूडेंस इतना अधिक जो कारे है वह कारे अपना है लोग सदन का तो इस वज़े से चर्चिल जो की बिटेन के प्रधान मंत्री थ चर्चिल ने कहा भी चर्चिल क्या कहते हैं कि यह जो है हाउस ओफ कोमन स्वतंतरता की रक्षा का दुर्ग है स्वतंतरता लोगतंत्र की रक्षा का दुर्ग है कैसे करता है शाशन को मर्यादित करता है जो शाशन उसको मर्यादित करता है और जंता को क्या करते हैं स्वतंत कुशल राज मितिग्य हमने देखा चर्चिल छोटे ही अवस्ता में HOC का हाउस ओफ कॉमन का लोगसदन का सदस्य बन गया था और उसके बाद में देश का परधानमंतरी बन गया था और देश का परधानमंतरी बनने के बाद में भी चर्चिल ऐसे परधानमंतरी थे जो लोगसदन के सदस्य थे उन्होंने एक शब्द भी कहा था मैं लोगसदन का शिशू हूँ अर्थार्थ पहले लोगसदन में का सदस्य थे और फिर देश के परधानमंतरी बने थे चर्चिल इस परकार से हमने देखा कि कुशिल राजनितियों का चैन भी लोगसदन में ही होता है फिर आता है जनता की राय को विव्यक्त करना जनता की राय कैसे कल हमने किया था लोगसदन में सदस्य बनने के लिए 21 वर्ष की आयू होने चाहिए प्रत्यक्ष मतदिकार होता है व्यस्क मतदिकार होता है यह सब हमने किया तो इससे यह दोनों के दोनों पॉइंट्स तमार क्लियर हो जाएंगे उसके बाद में देखिए निश्क और शुतह जनता के वो राजनितिक शिक्षा देते हैं ये देश का दर्पन कहलाता है उसके अलावा देखो हमने ये सब देखा और हमने ये जान लिया कि जो हाउस ओफ कोमन है वो विश्व का सबसे शक्तिशाली प्रत् दृत्य सदन तो USA की सिनेट है और यदी हम बात करें कंजोर सदन विश्व का सबसे अधिक प्रत्थम सदन तो वो है रीपरजेंटेटीव है कौन सा USA का हाउस ओफ रीपरजेंटेटिव और दृत्य सदन जो की विश्व का सबसे कमजोर है तो बृतेन की लॉर्ड सभा अब हम निशकर्ष में ये कह सकते हैं कि ब्रिटेन का हाउस ओफ कोमन सरवाधिक प्राचीन है संसार का और सरवाधिक शक्तिशाली है और सरवाधिक गौरव मई सदन है इसका स्क्रीन शोट ले लें किसी भी प्रकार की कोई भी प्रोब्लम आती है तो मुझसे करें